Welcome to Abhiyanta maths. Abhiyanta maths में आपका स्वागत है। आज हम लोग क्लास टेंथ का देखने जा रहे हैं, बिहार बोर्ड का मॉडल सेट, ठीक है। वो मैथमेटिक्स कौन सा चैप्टर, मैथमेटिक्स टॉपिक है, ठीक है। इस बार कुल प्रश्नों की संख्या 138 होगा, 138, 100 मार्क्स का होगा पहले की तरह, ठीक है। कुछ इंस्ट्रक्शन है उसको ध्यान से समझिए। 2021 के लिए भी भी आई है। पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा क्वेश्चन पढ़ने के लिए। क्वेश्चन में दो गो खंड होगा, खंड अ और खंड ब, ठीक है। अब देखिए करा है सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे जिनमें से किन्हीं पचास का उत्तर देना आपको जरूरी है। अगर आप पचास से ज़्यादा सवालों का उत्तर देते हैं तो केवल एक से पचास तक का ही चेक किया जाएगा, इसलिए ज़्यादा तेज बनने की कोशिश नहीं करना है, ठीक है। कोई भी पचास दे देना है, सौ से ले, एक से लेकर सौ तक है, उसमें कोई भी पचास क्वेश्चन आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए एक अंक दिया जाएगा, एक मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और क्या इंस्ट्रक्शन है। ये सेक्शन ए का था, सेक्शन बी में क्या क्या इंस्ट्रक्शन है वो देखिए थोड़ा। सेक्शन ब में जो रहेगा, ठीक है, खाने का मतलब सेक्शन बी, तीस गो लघु उत्तरीय प्रश्न रहेगा जिसमें आपको पंद्रह का जवाब देना है, प्रत्येक के लिए दो नंबर मिलेगा, ठीक है। अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा इसी सेक्शन बी में, उसमें आठ गो सवाल पूछे जाएंगे, चार का जवाब देना है आपको। प्रत्येक क्वेश्चन का पाँच नंबर है, ठीक है, एक क्वेश्चन का पाँच नंबर मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए इस तरह इंस्ट्रक्शन देख लिए। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, सवालों की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए सेक्शन या ऑब्जेक्टिव टाइप को हम लोग पहले देखते हैं, उसके बाद लेक्चर नंबर वन है, ठीक है। टेंथ बिहार बोर्ड के लिए रामबाण की तरह काम करेगा ये मॉडल सेट, ठीक है। इसमें हम लोग ए बी सी नहीं करेंगे, एक्सप्लेनेशन के साथ सीखेंगे हम लोग। ये lecture-1 है, इस तरह दस लेक्चर हम लोग देखेंगे। चलिए सवालों को हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। पहला सवाल कह रहा है कि बानवे बाई एक सौ पंद्रह का सरलतम रूप है, क्या होगा, ठीक है। बानवे बाई एक सौ पंद्रह का सरलतम रूप है, the simplest form of ninety two by one fifty is, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों वालों के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। सी बी एस ई वालों के लिए भी इम्पोर्टेंट है। देखिए जब भी इस तरह का सवाल दिया रहेगा, सीखते चलिए, डाटा चेंज रहेगा तो दोनों का एच सी एफ निकाल लो, ठीक है। नाइन्टी टू और क्या है, काट कूट करने में दिक्कत करता है, एक सौ पंद्रह निकाल लेते हैं एच सी एफ, ठीक है। तो एक मरतबे लगाइए नाइन्टी टू, ठीक है। पाँच में से दो गया तीन बचा, ग्यारह में से नौ गया दो, तेईस, तेईस से बानवे कट जाएगा, ठीक है।
चार मरतबे, ठीक है, तेईस चौक बानवे कट गया। इस तरह एच सी एफ तेईस आ गया। तब अब हम लोग क्या करेंगे, इसी को ninety two by one hundred fifteen है, ठीक है, कितना से डिवाइड करेंगे ऊपर नीचे, तेईस से, कितना से करेंगे, तेईस से, ठीक है। तो देखिए तेईस चौक बानवे कितना होता है, चार, और नीचे क्या होगा, तेईस पच्चीस एक सौ पंद्रह, चार बटा पाँच, यानी बी ऑप्शन करेक्ट है। कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। कोई दिक्कत, तो पहला का कौन सा ऑप्शन सही, B B B, four by five, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। अगला बोले तो दूसरा सवाल, ठीक कह रहा है दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, अनंत हो सकती है, बहुत सारा हो सकता है, कोई भी दो नंबर है तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, तीसरा सवाल देख लेते हैं हम लोग। कौन सा सवाल, तीसरा कह रहा है निम्न में से किसका दशमलव प्रशांत शांत है, दशमलव प्रसाद, which of the following has terminating decimal expansion, ठीक है। तो देखिए इसको हम लोग करते हैं, नीचे वाला देखो सोलह सौ है, ठीक है, इसको पाँच से काटो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच से काटिए इसको, पाँच तिया पंद्रह, एक पाँच दूना दस, तीन सौ बीस, ठीक है। अब नहीं कटेगा, नीचे तीन सौ बीस आया, तीन सौ बीस का हम लोग फैक्टर करते हैं, ठीक है, तीन सौ बीस का फैक्टर करते हैं, दो से एक सौ साठ, दो से अस्सी, ठीक है। और फिर दो और पाँच का आएगा, इस तरह से ये जो तीन सौ बीस है ना, इसमें दो और पाँच का फैक्टर केवल आ रहा है, ठीक है, दो और पाँच दिखेगा। यहाँ आप गुणनखंड पूरा कीजिए, टाइम नहीं है उतना इसलिए नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह ऑप्शन सी सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन, तीसरा का सी ऑप्शन सही है, ठीक है। डिनोमिनेटर का एक्सपेंशन क्या होना चाहिए टर्मिनेटिंग शांत के लिए, केवल दो दिखना चाहिए आपको डिनोमिनेटर में, नीचे में, नहीं तो केवल पाँच, नहीं तो दोनों दिखना चाहिए, तो यहाँ पे दोनों दिख रहा है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। अगला बोले तो चौथा कह रहा है बहुपद D Y square plus B Y plus A के शून्यकों का गुणनफल देखिए क्या होता है, शून्यकों का गुणनफल बराबर होता है, बताइए, सी बाई ए होता है, क्या होता है, सी, सी के जगह यहाँ पे ए है, क्या है, ए है, ठीक है, सी कांस्टेंट टर्म होता है, ये होता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, तो यहाँ वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट डी हो जाएगा, ए बाई डी। कौन सा ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन करेक्ट, ठीक है।
The product of zeros of the polynomial d y square plus b y plus a will be, ठीक है, कौन ऑप्शन डी। इसलिए दोनों लैंग्वेज वालों ध्यान दीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा, पांचवा नंबर कह रहा है रूट अठारह का परिमेयीकरण गुणांक है, the rationalising factor of root eighteen is. तो रूट एटीन है लिखा हुआ, देखिए ध्यान दीजिए, इसको क्या लिखेंगे, two into three into three लिखेंगे, फैक्टराइज करेंगे तो जोड़ा में से एक बाहर थ्री रूट टू, ठीक है। तो पूछा जा रहा है रेशनलाइजिंग फैक्टर परिमेयीकरण गुणांक क्या होगा, वी वी आई है तो रूट टू हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, छठा। छठा भी एकदम प्यारा सा सवाल है, छोटा सा, ठीक है। कह रहा है छठा क्या, सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, the smallest prime number is two, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है एकदम, ठीक है, हलवा सवाल है। इसी में पूछता है सम अभाज्य कौन है, the smallest even prime number, सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या भी दो दो होता है, ठीक है। इस तरह हम लोग एक पंथ दो काज करते जा रहे हैं, ठीक है ना। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सातवां देखते हैं। यदि A equal to B Q plus R, जहाँ ए और बी धनात्मक पूर्णांक है तो if A equal to B Q plus R where A and B are positive integers then, समझिए कंडीशन क्या बताए थे कि zero less than equal to R less than B होता है, ठीक है। तो इसी को उलट के लिख दिया गया है, ठीक है, यानी बी ग्रेटर देन आर, इस टाइप से ऑप्शन है कोई, देख लीजिए, यानी आर लेस देन बी है, हाँ है, सी ऑप्शन सही है, कौन सा है, सी ऑप्शन सही है, ठीक है। एक्चुअल में इसका दिया हुआ अगर इस टाइप से ऑप्शन रहेगा तो उसको मारेंगे हम लोग, ठीक है। ऐसे क्या है, बी का वैल्यू जो है आर से छोटा होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आठवां सवाल देख लेते हैं, आज का ये लास्ट सवाल है, ठीक है। करा निम्न में कौन, निम्न में कौन परिमेय संख्या है, ठीक है। तो देखिए रूट फाइव रूट फाइव मर गया, डी हो गया। Which of the following is a rational number, root five root five मर गया, डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। Thanks for watching my video, please like share and subscribe the channel for new updates. Video को बार बार देखिए, बोर्ड एग्जाम में इससे कुछ एक्स्ट्रा नहीं आने वाला है, ठीक है। जो बता दिया जाएगा इसमें हम लोग बहुत सारे इससे रिलेटेड सवालों को देख लेते हैं, है ना। इसलिए वीडियो को बार बार देखिए। जो लोग नए हैं वो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching my video once again guys.